Welcome you again in this Sachchidanand learning channel. आप देख रहे हैं हिन्दी कक्षा 10 का अर्धवार्षिक पेपर जो कि 70 मार्क का है। यदि आप इंग्लिश का पेपर नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, जाकर के चेक करें। देखें यह जो पेपर है यूपी बोर्ड के तर्ज पर है, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को समाहित किया गया है यूपी बोर्ड की दृष्टि से। पहला क्वेश्चन बहुविकल्पी आता है, इसी तरह से आपके एग्जाम में भी रहेंगे हिंदी में। अगले ख का देखें कि दिया है कि कृतियों में से किसी एक रचना के लेखक का नाम लिखना है, किसी एक रचना का। तो चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है, आकाशदीप जयशंकर प्रसाद जी का है, और हिमालय की पुकार, हिमालय की पुकार जो है जयप्रकाश भारती जी की है। जयप्रकाश की बहुत सी इंपॉर्टेंट रचनाएं होती हैं, चलो चांद पर चलें, अथाह सागर और बर्फ की गुड़िया उन्हीं की रचना है, और हिमालय की पुकार भी उन्हीं की रचना है। यहाँ पर कि मेरी आत्मकथा, मेरी आत्मकथा जो रचना है ये किशोर साहू जी का है। अगला क्वेश्चन देखिए दिया है यहाँ पर ग का जहाज की पंछी के लेखक, तो जहाज की पंछी के लेखक इलाचंद्र जोशी जी हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है सरस्वती पत्रिका के संपादक तो महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया है कि रीति, रीति मुक्त जो कवि थे उनमें से कवियों का नाम लिखना है। तो रीति, रीति मुक्त कवि, आ, घनानंद जी थे, आलम थे, बोधा थे। क्वेश्चन नंबर 2 देखें यहाँ पर दिया गया है कि प्रयोगवादी काव्य धारा के दो कवियों का नाम लिखना है। तो प्रयोगवादी जो काव्य धारा के जो कवि थे वह थे रामविलास शर्मा थे, भवानी प्रसाद मिश्र थे, फिर अग्रवाल जी थे, अग्रवाल जी थे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखें ख का प्रगतिवादी काव्य की दो प्रमुख प्रवृत्तियों का जिक्र करना है। तो प्रगतिवादी काव्य की जो प्रमुख प्रवृत्तियां हैं यानी विशेषताएं हैं, उस समय जो सामाजिक यथार्थवाद था यानी कि समाज का चित्रण किया गया है, समाज में जो कुरीतियाँ थी। फिर मानवतावाद पर प्रकाश डाला गया। मानवतावाद में यानी कि वो लोग मानव को ही महान समझते थे, ईश्वर पर कोई तुल नहीं देते थे। फिर उस समय क्रांति, क्रांति का आह्वान था। क्रांति का आह्वान का मतलब कि तमाम जो कुरीतियाँ थी उसको क्रांति के द्वारा अंत किया गया। फिर शोषकों के प्रति उदार की भावना थी। क्वेश्चन नंबर दूसरा का ग देखे दिया है कि रीतिकाल के दो प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो रीति काल में क्या होता था, रीति ग्रंथों का निर्माण होता था, श्रृंगार रस की प्रमुखता थी और श्रृंगार के रस के साथ साथ वीर रस भी वहाँ पर जिक्र किया जाता था। नंबर 3 देखें ईर्ष्या से बचने का उपाय। ये आपका नीचे दिए गए प्रश्न देना है, ये आपके गद्य से कोई पॉइंट दिया गया है, ईर्ष्या से बचने के उपाय के ईर्ष्यालु बन गया। यहाँ से क्वेश्चन नीचे पूछा गया, ऐसा ही क्वेश्चन आता है। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश का व्याख्या करना है, ईर्ष्या से बचने का क्या उपाय है, इसी में से क्वेश्चन आंसर छांट लेना है। अब जो क्वेश्चन फोर्थ है ये आपके पद्य से है, एक गद्य से ऊपर क्वेश्चन हो गया, ये आपके पद्य से है। चरण कमल बंदो हरिराई से लेकर के यहाँ तक ते पाई तक, ठीक है। इसका क्या करना है, व्याख्या करना है, संदर्भ सहित अर्थ लिखना है। अगला क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि कोई किसी एक लेखक का जीवन परिचय देना है, गद्य से है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और भगवत शरण उपाध्याय में से। वहीं काव्य से भी किसी एक कवि का जीवन परिचय देना है, उसकी कृतियों पर प्रकाश डालना है। तुलसीदास, बिहारी लाल और सूरदास, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों में से कोई न कोई यूपी बोर्ड में ही आएगा। ये क्वेश्चन आपके संस्कृत परिचायिका से दिया गया है, इसका संदर्भ सहित अर्थ लिखना है। वाराणसी सुविख्यातम प्राचीन नगरी से लेकर के आगे तक दिया है। ये क्वेश्चन नंबर 6 है।
वह देगा अथवा उसके विकल्प में कोई एक श्लोक दिया है, उत्तर यथा समुद्र से हिमाद्र से लेकर के संतति तक, इसका भावार्थ लिखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कोई कंठस्थ किया हुआ श्लोक लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो। और ख का दिया है, निम्नलिखित में से कोई दो प्रश्न का जवाब देना है संस्कृत में ही। लोभ केन वर्धते, ये क्वेश्चन दिया है, लोभ केन वर्धते, लोभ लाभेन वर्धते। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कूपम किमर्थम दुखम अनुभवति, तो कूपम नितराम नीचम दुखम अनुभवति। चंद्रशेखर स्वनामम किम अकथयत, चंद्रशेखर आजाद। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट्थ है। अब यहाँ से हास रस अथवा करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित चेक करेंगे आप लोग। यमक और रूपक अलंकार। और नेक्स्ट है रोला अथवा सोरठा की परिभाषा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं ये। आपके बुक के लास्ट में सभी क्वेश्चन आपको इसके आंसर मिल जाएंगे। है ए उपसर्ग से हिंदी व्याकरण में है, उपसर्ग में से किसी दो के मेल से एक एक शब्द बनाइए। अप दिया है, जैसे अप का अपमान होता है, सहयोग, पनघट, अभिमान, इस तरह से बनाया जाता है। निम्नलिखित में से प्रत्यय में से दो का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाना है, जैसे मिठाई है, लिखावट है, दातुम है, पनघट है, इस तरह से बनाना है। उपसर्ग उस शब्द के पहले आता है, जबकि प्रत्यय जो है उस शब्द के अंत में लगाया जाता है। इसका अभ्यास कर लेंगे, आपके बुक में दिया गया है। नीचे देखें समास है, समास विग्रह करके समास का नाम बताना है। कनक लता सप्त सिंधु यथाशक्ति वीणा पाणी में से कोई एक, कोई दो ही करना है। अगला दिया है तद्भव और तत्सम, तत्सम रूप लिखना, आँख, अक्षु, अग्नि, आग, आम्र, आम, सत का सौ। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से दो के पर्यायवाची शब्द लिखना है। देख लें, पर्यायवाची शब्द भी आता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से दो का संधि विच्छेद बताना है। यहाँ पर महाधन औदर्य, सुधन आगत, सदाधन एवं विद्याधन अर्थी। वेरी सिंपल है, इसको चेक कर लें आप। ये आपके विभक्ति है, तृतीय विभक्ति लिखना है, मधु या नदी का, इसको चेक कर लें। निम्नलिखित में से किसी एक का धातु लकार लिखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अपठत, आसाम, पश्यत, पश्यंतु, ये भी आप चेक कर लेंगे, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है संस्कृत में अनुवाद बनाने के लिए है। एक क्वेश्चन आपके संस्कृत परिचायिका से दिया है, ठीक है। प्रयाग गंगा तट पर स्थित है, पेड़ से पत्ते गिरते हैं, वह गया। देखें ये क्वेश्चन है, आपको निबंध लिखना है किसी एक पर, नारी शिक्षा, फिर हमारा प्यारा भारतवर्ष, दहेज प्रथा, कोई एक बेरोजगारी, फिर ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर अब पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के जीवन परिचय के बारे में आप स्टडी कर लेंगे, ये भी एग्जाम में आ सकते हैं। Thank you student.